आज हम एक फंड के बारे में बात करेंगे। आप इसका performance अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस फंड में 3 साल पहले की गई दस हज़ार रुपये की monthly SIP की वैल्यू आज लगभग 6 लाख रुपए हो गई होती, which is 34.33% returns, और 5 साल में आप 13 लाख तक का corpus जोड़ पाते। इस period में इस फंड की category ने 27.08% and 26.89% का median return दिया है और benchmark ने इससे भी कम return दिया है, 22.76% in 3 years और 22.54% in 5 years. इस फंड का performance आपको easily impress कर सकता है, लेकिन हमारे पास और भी details हैं। As of June 2023 इसका AUM 32,000 rupees crore था and guess what, ये एक small cap fund है। हम Nippon India Small Cap Fund की बात कर रहे हैं। इतने बड़े AUM को manage करना तो diversified equity funds के लिए भी challenging है, लेकिन इस small-cap fund ने ना सिर्फ इसे अच्छे से manage किया है बल्कि category और benchmark को भी outperform किया है। इस phenomenal success का क्या कारण है और इम्पोर्टेंट सवाल ये है कि क्या ये फंड बढ़ते AUM के साथ ऐसा performance जारी रख पाएगा? इस video में हम Nippon India Small Cap Fund को decode करेंगे और आपको इन सवालों के जवाब देंगे। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक क्विक रिमाइंडर, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। ये वीडियो दो सेक्शंस में डिवाइडेड है। पहला, फंड कैसे manage किया जाता है या फंड मैनेजर ने लगातार बढ़ते AUM के बावजूद category और benchmark के कंपैरिजन में किस तरह बेटर performance दिया है। दूसरा, बढ़ते फंड साइज के साथ साथ क्या ये ऐसे रिटर्न्स आगे भी दे पाएगा? और अगर आप ये सोच रहे हैं कि बड़ा AUM कैसे प्रॉब्लम हो सकता है, हम उस बारे में भी बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले ये देखें कि इस फंड को कैसे manage किया जा रहा है। नवंबर 2022 में मॉर्निंग स्टार के एक इंटरव्यू में Nippon India Small Cap के फंड मैनेजर समीर रच ने फंड की स्ट्रैटेजी शेयर की थी। उनके अकॉर्डिंग एक चीज़ जो इस फंड के फेवर में रही है वो है डाइवर्सिफिकेशन। आइए सबसे पहले उन 5 पॉइंट्स पर एक नज़र डालें जो उन्होंने अपने इंटरव्यू में शेयर किए थे। उसके बाद हम फंड की स्ट्रैटेजी को डीपली एनालाइज करने की डेटा पर गौर करेंगे। नंबर 1, रच ने कहा कि जब स्मॉल कैप्स की बात आती है तो डाइवर्सिफिकेशन ब्यूटीफुली काम करती है। नंबर 2, डाइवर्सिफिकेशन के कारण वो किसी स्टॉक को लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए होल्ड कर सकते हैं। नंबर 3, इस वजह से फंड मैनेजर्स विनर्स को लेवरेज करके इंटरिम वॉलेटिलिटी का ख्याल रख पाते हैं। नंबर 4, स्टेबल और आउट परफॉर्मिंग स्टॉक्स कुछ अंडर परफॉर्मिंग स्टॉक्स को बैलेंस करते हैं।
नंबर फाइव, ये फंड सिंगल स्टॉक में सिर्फ चार परसेंट तक ही इन्वेस्ट करता है। जैसे ही किसी स्टॉक में एलोकेशन पाँच परसेंट से ज़्यादा हो जाए तो फंड मैनेजर उसमें कटौती शुरू कर देते हैं। तो कुल मिलाकर निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप की स्ट्रैटेजी में है डाइवर्सिफिकेशन, लेस वॉलेटिलिटी और बेटर रिस्क कंट्रोल जैसे इंपॉर्टेंट फीचर्स। अब क्या Nippon India small cap fund manager की एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग परफॉर्म कर रहा है, ये देखने के लिए हमने इस पर इन डेप्थ एनालिसिस किया। तो आइए इस फंड के पोर्टफोलियो में नंबर ऑफ स्टॉक्स और उनकी कॉन्सेंट्रेशन के साथ स्टार्ट करते हैं। फंड मैनेजर ने कहा कि वो एक डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो रखना चाहते हैं जिसमें किसी एक सिंगल स्टॉक में चार परसेंट से ज़्यादा एलोकेशन ना हो। लेकिन डेटा क्या सजेस्ट करता है, आइए देखते हैं। जैसे जैसे AUM बढ़ा है, फंड में नंबर ऑफ स्टॉक्स भी बढ़े हैं। इस फंड में 2019 में 117 स्टॉक्स थे और 2023 की बात करें तो this number has increased to 180। Indian mutual fund space में ये एक अनयूजुअल और रेयर चीज़ है। दूसरे स्मॉल कैप फंड्स इतने ज़्यादा स्टॉक्स में इन्वेस्ट नहीं करते हैं। आइए Nippon India small cap fund के पोर्टफोलियो में नंबर ऑफ स्टॉक्स को उसकी category एवरेज से कंपेयर करें। जहां निप्पॉन स्मॉल कैप के पास प्रेजेंटली 180 स्टॉक्स हैं, category एवरेज सिर्फ 72 स्टॉक्स है। इस category में second largest fund H D F C small cap है, जिसका AUM लगभग 19,000 रुपीस करोड़ है और इसके पोर्टफोलियो में सिर्फ 71 स्टॉक्स हैं। तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि Nippon India small cap fund highly diversified है? तो इससे पहले कि आप ये डिसाइड करें कि ये कितना डाइवर्सिफाइड है, आइए इसमें स्टॉक्स का कंसंट्रेशन चेक करें बाय द क्वार्टाइल। आप स्क्रीन पर दिए गए टेबल को देख सकते हैं। अगर आप श्योर नहीं हैं कि क्वार्टाइल क्या होता है तो आइए हम समझाते हैं। क्वार्टाइल मीन्स 25%। तो जब हम किसी चीज़ को क्वार्टाइल में डिवाइड करते हैं तो हमें 25-25% के चार पार्ट्स मिलते हैं। टेबल में हमने इस फंड के पोर्टफोलियो को क्वार्टाइल में डिवाइड किया है। हमने पहले फंड की होल्डिंग्स को उनमें डिप्लॉय किए गए एसेट्स के परसेंटेज के बेसिस पर सॉर्ट किया। फिर हमने देखा कि फर्स्ट 25% या फर्स्ट क्वार्टाइल को बनाने में इसे कितने स्टॉक्स लगे, फिर अगले 25% या सेकंड क्वार्टाइल को बनाने में कितने स्टॉक्स लगे and so on. For example 2023 में फंड के फर्स्ट क्वार्टाइल में 17 स्टॉक्स थे, सेकंड क्वार्टाइल में 27, थर्ड क्वार्टाइल में 41 और लास्ट क्वार्टाइल में 98 स्टॉक्स थे। क्वार्टाइल एनालिसिस कैसे हेल्पफुल है? वेल, इस एनालिसिस से हमें ये पता चलता है कि पोर्टफोलियो का कौन सा हिस्सा सबसे ज़्यादा क्राउडेड है। हम देख सकते हैं कि फंड के पास टॉप 25 में कम स्टॉक्स हैं। 2019 से 2023 के बीच ये नंबर 9 से 17 तक था। बॉटम क्वार्टाइल मतलब फोर्थ क्वार्टाइल में नंबर ऑफ स्टॉक्स काफ़ी ज़्यादा है। 2019 से 2023 के बीच ये 57 से बढ़कर 98 हो गए।
अगर हम टॉप थ्री क्वार्टाइल्स में नंबर ऑफ स्टॉक्स ऐड करें तो ये फिगर 2019 से 2023 के बीच 53 से बढ़कर 85 हो गई है। तो इसका क्या मतलब हुआ? जहां फंड अपने एसेट्स को लार्ज नंबर ऑफ स्टॉक्स में स्प्रेड करता है, टॉप बेट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये काफ़ी कॉन्सेंट्रेटेड है। इस वजह से फंड के टॉप बेट्स पोर्टफोलियो की परफॉर्मेंस को लीड कर पाते हैं। लार्ज नंबर ऑफ स्टॉक्स के बावजूद फंड के आउट परफॉर्मेंस के लिए ये शायद एक रीजन हो सकता है। इसके पोर्टफोलियो में स्टॉक्स का एक बड़ा नंबर क्वार्टाइल फोर से लिंक्ड है और पिछले कुछ सालों में इन स्टॉक्स में 0.23% टू 0.41% तक का एलोकेशन रहा है। इसलिए जब हम इस फंड में नंबर ऑफ स्टॉक्स देखते हैं तो वो इसकी एक्चुअल पिक्चर रिप्रेजेंट नहीं करते। ये फंड उतना भी डाइवर्सिफाइड नहीं है जितना आपको दिखता है। ये भी क्लियर है कि इतने सारे स्टॉक्स में एक्सपोजर के लिए फंड को अपने बेंचमार्क निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स से डिविएट होना होगा, लेकिन कितना? इस टेबल में आप देख सकते हैं कि ये फंड काफ़ी हद तक उन स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है जो निफ्टी स्मॉल कैप 250 इंडेक्स का पार्ट नहीं है। एज ऑफ जून 2023 इसके AUM का 43% उन स्टॉक्स में इन्वेस्टेड था जो बेंचमार्क में नहीं थे। अपने बेंचमार्क इंडेक्स से हटकर इन्वेस्ट करने के कारण हो सकता है इससे इंडेक्स आउट परफॉर्म करने में हेल्प मिली हो, क्योंकि ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि फंड माइक्रो कैप्स में इन्वेस्ट करता हो। माइक्रो कैप्स वो स्टॉक्स हैं जो मार्केट कैप के लिहाज से टॉप 500 स्टॉक्स के बाद आते हैं। इन स्टॉक्स में हायर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो होता है, इसीलिए ऐसा हो सकता है कि फंड के अच्छे रिटर्न्स में उनका कंट्रीब्यूशन रहा हो। अब एक और बात है जो फंड मैनेजर ने कही, अच्छी तरह से डाइवर्सिफाई करने से उन्हें लॉन्ग टर्म तक इन्वेस्टेड रहने में हेल्प मिलती है। आइए इस एस्पेक्ट को भी चेक करें। ये चेक करने के लिए हमने 2018 से 2023 के बीच फंड के जून एंड पोर्टफोलियोज में चेक किया कि क्या कोई स्टॉक पिछले पाँच सालों से पोर्टफोलियो का पार्ट है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर बने टेबल में देख सकते हैं, 2018 और 2023 के बीच फंड के जून एंड पोर्टफोलियोज में लगभग 47 स्टॉक्स कांस्टेंट रहे हैं। ये एक्चुअल में फंड मैनेजर की फिलॉसफी का प्रूफ है। ऑन एन एवरेज इन स्टॉक्स ने 19% का एनुअलाइज्ड रिटर्न दिया है, जिसका मतलब हुआ कि ये बेट्स फंड के फेवर में काम कर रही हैं। Usually funds long term bets लेते हैं क्योंकि पोजीशंस बिल्ड करना और स्मॉल कैप स्टॉक से एग्जिट करना ईजी नहीं होता, इसलिए लॉन्ग टर्म तक इन्वेस्टेड रहना इंपॉर्टेंट है। It appears कि इस मामले में ये फंड अच्छा परफॉर्म कर रहा है। वीडियो में थोड़ा आगे जाकर हम इसके बारे में डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे कि स्मॉल कैप फंड्स के लिए पोजीशंस बिल्ड करना और एग्जिट करना क्यों मुश्किल हो सकता है। तो ये था Nippon India small cap fund में स्टॉक्स के कॉन्सेंट्रेशन के बारे में। आइए अब सेक्टोरल कॉन्सेंट्रेशन चेक करें।
क्या ये फंड सेक्टर्स पर कॉन्सेंट्रेटेड कॉल्स लेता है या फिर अपने एसेट्स अक्रॉस सेक्टर इन्वेस्ट करता है? आपकी स्क्रीन पर बना चार्ट इस क्वेश्चन का आंसर देगा। टॉप फाइव सेक्टर्स में फंड का एलोकेशन कैटेगरी एलोकेशन के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा है। 2019 से 2023 तक ये 41 परसेंट और 49 परसेंट के बीच रहा है, जबकि कैटेगरी में ये रेंज 36 परसेंट और 42 परसेंट के बीच है। तो मतलब फंड के सेक्टोरल कन्विक्शन ने भी शायद इसके आउट परफॉर्मेंस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। ये फंड अपने सेक्टोरल एलोकेशन को लेकर माइंडफुल है और अलग अलग सेक्टर्स में अपने एसेट्स स्प्रेड नहीं करता। फंड के सेक्टोरल एलोकेशन को देखने के बाद आइए अब देखें कि वॉलेटिलिटी को कंट्रोल करने और रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स के मामले में ये कितना सक्सेसफुल रहा है। वॉलेटिलिटी चेक करने के लिए हम स्टैंडर्ड डिविएशन यूज़ करेंगे। स्टैंडर्ड डिविएशन जितना ज़्यादा होगा फंड भी उतना ही ज़्यादा वॉलेटाइल होगा। जैसे कि चार्ट में दिख रहा है, ये फंड एक्चुअल में कैटेगरी और बेंचमार्क से ज़्यादा वॉलेटाइल है, लेकिन वॉलेटिलिटी अच्छी और बुरी दोनों ही हो सकती हैं। अच्छी वॉलेटिलिटी तब होती है जब प्राइसेस अचानक बढ़ जाते हैं, बुरी वॉलेटिलिटी तब होती है जब प्राइसेस अचानक गिर जाते हैं। तो फंड ने कितने अच्छी तरह बैड वॉलेटिलिटी को कंट्रोल किया और बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स दिए हैं, आइए देखते हैं। इसे चेक करने के लिए हम सॉर्टिनो रेशियो नाम का एक पैरामीटर यूज करेंगे। सॉर्टिनो रेशियो जितनी ज़्यादा होगी फंड की डाउनसाइड वॉलेटिलिटी उतनी ही कम होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि Nippon India small cap fund का रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स देने का एक अच्छा रिकॉर्ड है। इसने 2022 और 2023 में कैटेगरी और बेंचमार्क के कंपैरिजन में बेटर रिटर्न्स दिए हैं। इसने 2020 में भी कैटेगरी के कंपैरिजन में बेटर रिटर्न दिया था और 2021 में बेंचमार्क के कंपैरिजन में। अब आगे बढ़ने से पहले आइए जल्दी से मेन पॉइंट्स को एक बार समराइज कर लेते हैं। ये फंड कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा स्टॉक्स में इन्वेस्ट करता है और इसमें number of stocks AUM के साथ बड़े हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एसेट्स इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं। इसके 75% एसेट्स 53 से 85 स्टॉक्स में इन्वेस्टेड हैं, जिससे शायद फंड को बेटर परफॉर्म करने में मदद मिली है। स्टॉक सिलेक्शन के मामले में ये फंड बेंचमार्क इंडेक्स तक रिस्ट्रिक्टेड नहीं है। इसके पोर्टफोलियो में कुछ ऐसे स्टॉक्स भी शामिल हैं जो निफ्टी स्मॉल कैप 250 के यूनिवर्स के बाहर हैं। ये स्टॉक्स को लॉन्ग रन के लिए होल्ड करता है। इसके करंट पोर्टफोलियो में 47 ऐसे स्टॉक्स हैं जो इसमें 2018 से मौजूद हैं। कैटेगरी के कंपैरिजन में ये फंड ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड सेक्टोरल बेट्स लेता है, तो ये पॉसिबल है कि सेक्टोरल कॉल्स का इसके परफॉर्मेंस में कंट्रीब्यूशन हो। ये कैटेगरी और बेंचमार्क से ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकता है। तो अब तक हमने देखा कि ये फंड कैसे मैनेज किया जा रहा है। अब आते हैं सबसे ज़रूरी बात पर, जो है फंड साइज। बड़े फंड साइज से क्या प्रॉब्लम हो सकती है और क्यों, आइए देखते हैं।
Fund का AUM जून 2019 में 8,234 करोड़ रुपीस से बढ़कर जून 2023 एंड तक 31,945 करोड़ हो गया, मतलब चार साल में ये लगभग चार गुना ग्रोथ। तो ये मैसिव साइज कैसे फंड के लिए प्रॉब्लम बन सकता है, आइए देखते हैं। स्मॉल कैप फंड्स को मैंडेटरीली अपने एसेट्स का एटलीस्ट 65% स्मॉल कैप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करना पड़ता है। अब स्मॉल कैप कंपनीज का साइज कंपैरेटिवली छोटा होता है, इसलिए किसी फंड के लिए अपने एसेट्स को डिप्लॉय करना डिफिकल्ट हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर Nippon India Small Cap अपने एसेट्स का सिर्फ एक परसेंट किसी स्मॉल कैप कंपनी में डिप्लॉय करता है तो ये अमाउंट होगा लगभग 319 करोड़ रुपीस। और अगर टारगेट स्मॉल कैप कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन 3000 करोड़ है तो ये अमाउंट कंपनी के मार्केट कैप के 10 परसेंट से भी ज़्यादा होगा। एक पॉइंट ऑफ टाइम में इतनी ज़्यादा लिक्विडिटी ढूंढना डिफिकल्ट है, मतलब जितने स्टॉक्स निप्पॉन परचेज करना चाह रहा है हो सकता है उतने सेल के लिए अवेलेबल ना हो। एक स्मॉल कैप कंपनी के लिए जिसका मार्केट कैप 6000 करोड़ है, ये अमाउंट अभी भी उसके मार्केट कैप के 5% से ज़्यादा है। सबसे पहले इतने सारे स्टॉक्स को एक्वायर करने के लिए इतनी लिक्विडिटी मिलना मुश्किल है, और दूसरी बात कि इतने बड़े ऑर्डर की वजह से स्टॉक प्राइस बढ़ भी सकता है, इसलिए फंड शायद स्टॉक को उसके डिजायर्ड प्राइस पर नहीं खरीद पाएगा, बल्कि इसके लिए ज़्यादा पैसा भी देना पड़ सकता है। इस फिनोमिनन को स्टॉक मार्केट में इम्पैक्ट कॉस्ट कहा जाता है। इन रीजंस की वजह से एक बड़े स्मॉल कैप फंड के लिए अपने corpus के डिप्लॉयमेंट डिफिकल्ट हो जाती है, क्योंकि ये पोर्टफोलियो के एग्जिस्टिंग स्टॉक्स में अपना एलोकेशन नहीं बढ़ा सकता। इसके अलावा इन स्टॉक्स को बेचना भी मुश्किल होगा क्योंकि इनफ बायर्स नहीं भी हो सकते हैं। इवेंचुअली इसे अपने corpus का ज़्यादातर हिस्सा मिड एंड लार्ज कैप्स में मूव करना पड़ सकता है और वो 35% से कम होना चाहिए। इन सभी रीजंस का इसके return पर इम्पैक्ट पड़ सकता है। तो क्या ये issue Nippon India Small Cap Fund के साथ भी आ सकता है? खैर, इस पॉसिबिलिटी को रूल आउट तो नहीं किया जा सकता, लेकिन अभी तक बड़े साइज की वजह से स्मॉल कैप फंड्स का परफॉर्मेंस खराब नहीं हुआ है। अपनी स्क्रीन पर बने टेबल को देखें। बेस्ड ऑन AUM आप यहाँ टॉप थ्री और bottom three small cap funds के रिटर्न्स का कंपैरिजन देख सकते हैं, जिनकी एटलीस्ट छह साल की हिस्ट्री है। आप यहाँ देख सकते हैं कि smaller AUM doesn't mean out performance. आठ इंस्टेंसेस में स्मॉलर फंड्स का रैंक 10 से बढ़ा है और सिर्फ छह इंस्टेंसेस में बड़े AUM वाले फंड्स का रैंक 10 से हायर है। लेकिन इससे स्मॉल कैप फंड्स के लिए साइज के चैलेंज को रूल आउट नहीं किया जा सकता। यही एक रीजन भी है कि Nippon India Small Cap Fund ने अपने इनफ्लोज को रिस्ट्रिक्ट कर दिया है। आप इसमें अब लमसम इन्वेस्ट नहीं कर सकते, लेकिन एसआईपी के थ्रू पाँच लाख पर डे पर पैन इन्वेस्ट करना अभी भी पॉसिबल है।
ये रिस्ट्रिक्शन बढ़ते AUM को डिप्लॉय करने के चैलेंजेस की वजह से भी हो सकती है। इस फंड के पोर्टफोलियो में लार्ज कैप स्टॉक्स का एलोकेशन जून 2021 में 7.13% से बढ़कर जून 2023 में 15.07% हो गया है। As of June and 2023 category से कंपेयर करें तो निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप का लार्ज कैप स्टॉक्स में सेकंड लार्जेस्ट एलोकेशन है। क्योंकि लार्ज कैप्स में रिटर्न्स थोड़े कम होते हैं, इसलिए पोर्टफोलियो में लार्ज कैप स्टॉक्स बढ़ने से रिटर्न्स भी कम हो सकते हैं, लेकिन ये फंड को ज़्यादा स्टेबिलिटी भी देते हैं। अभी तक निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप को हाई कन्विक्शन बेट्स और 180 से ज़्यादा स्टॉक्स में डाइवर्सिफाई करने से बेनिफिट ही हुआ है। इस वीडियो में हमने इस फंड से रिलेटेड ज़रूरी डेटा पॉइंट शेयर किए हैं, जो आपको ये डिसाइड करने में हेल्प करेंगे कि आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। We hope आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा। इसके साथ हम इस वीडियो के एंड में आ गए हैं। अगर आपको ये पसंद आया है तो इसे अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलें।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.